आजकल मार्केट में काफ़ी मात्रा में जो आम है, कच्चे आम आ रहे हैं मार्केट में तो इस टाइम में आप आम खरीद करके आमचूर पाउडर बनाकर रख लीजिए। पूरे साल के लिए तीस से चालीस रुपए में आपका आमचूर पाउडर बनके तैयार हो जाता है। और ये आप साल भर रखिए, ख़राब नहीं होता है। ये एकदम दूध जैसा सफ़ेद आमचूर पाउडर हम हर साल यूँ ही बना के रखते हैं। पूरा साल भर आमचूर पाउडर हम मार्केट से नहीं खरीदते, घर का ही बनाते हैं। इसमें हम एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स मिलाएंगे जिससे कि इसमें बिल्कुल कीड़े वगैरह नहीं लगेंगे, पूरा साल ऐसे ही बना रहेगा। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं आमचूर पाउडर। हेलो दोस्तों, Kavya kitchen में आप सभी का स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो ये आज हम बनाएंगे आमचूर पाउडर और बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। ये तरीका शायद आपने अभी तक ना देखा होगा या ना मालूम हो, तो आप इस टाइप से बनाइएगा आमचूर पाउडर, बहुत ही आसानी से बन जाता, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो इसके लिए हमने कच्चे आम लिए। तो इस टाइम मार्केट में आपको तीस से पैंतीस रुपये में कच्चे आम काफ़ी अच्छे से मिल जाते हैं, मतलब बहुत अच्छे से, बिल्कुल कटे पटे नहीं होते हैं। तो आम को हमने सबसे पहले धुल लिया और धुलने के बाद हमने इसका पानी पोंछने के बाद में इसको हम पूरा छील लिया। छीलने के बाद इसके हम पीस कट कर लेंगे। तो यानी बहुत ज़्यादा हमें इसके छोटे पीस नहीं कट करने, तो इसको हम एक रफली चॉप करेंगे, क्योंकि इस टाइम में ना आम में जाली पड़ गई, तो अचार बनाने वाला भी आम आ रहा है मार्केट में इस टाइम में। तो आप चाहो अगर अचार बनाना है तो आप मार्केट में वहीं से आम लेके वहीं आप आम को कट भी कर देते हैं। तो अचार की रेसिपी हम आपके साथ बहुत जल्दी शेयर करेंगे। तो ये देखिए इस टाइप से हम पूरा जो आम है हम पूरा कट कर ले रहे हैं। तो सारा आम हमने इस टाइप में कट किया, बहुत छोटा छोटा इसे हमें नहीं कट करना है। तो जितना भी आम है हम कट कर लें। तो जितना ज़्यादा आपको जितना क्वांटिटी में बनाना आप उस हिसाब से आम ले सकते हो। और ये मतलब इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता सुखाने वगैरह में, मुश्किल मुश्किल एक दिन के अंदर यहाँ पूरा आमचूर पाउडर बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए सारे हमने जितने आम थे कट कर लिए। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको हम मिक्सर जार में डाल करके इसका हम एक अच्छा सा पेस्ट तैयार करेंगे। यानी इसमें हमें या ये ध्यान रखना कि पानी का यूज़ हमें बिल्कुल भी नहीं करना, हमें आम ऐसे ही पीसना है। तो इसको हम दो बार में पीसेंगे, क्योंकि आम जो आम है ज़्यादा है तो इसे हम दो बार में पीस लेंगे। तो इस टाइप से देखिए हमने आम पीस लिया। एक हमने ये थाली ले ली है, कोई भी आप थाली ले सकते हो, मगर उसको घी से ग्रीस कर दीजिएगा। हम घी लगा रहे हैं, आप ऑयल भी लगा सकते हो, पर हम घी इसलिए लगाते हैं कि व्रत वगैरह में भी आमचूर पाउडर काम आता है इसकी चटनी वगैरह बनाने के लिए। तो हमने घी लिया और घी को पूरी थाली में हमने अच्छे से लगा दिया ताकि ये आसानी से निकल आए। तो इस टाइप से जितना भी हमने ये आम का पेस्ट तैयार किया ना, इसको पूरा थाली में डाल करके अच्छे से फैला देंगे। तो हम इसे एक बार हमने देखिए पीस लिया, दोबारा हम फिर से दूसरा राउंड पीसेंगे। तो इस टाइप से हम पूरा निकाल करके अच्छे से इसको हम फैला देंगे। यानी पूरी थाली में हमें ये जो आम हमने पीस के रखा इसको हमें अच्छे से फैला देना है। बहुत पतला भी नहीं करेंगे क्योंकि बहुत जल्द इतना ज़्यादा धूप हो रही है कि एक ही दिन के अंदर ये जितना भी आम है अच्छे से सूख जाएगा। और थोड़ा बहुत अगर रह गया है तो इसको आप निकाल के दूसरे राउंड में हम उसको भी पीस ले रहे हैं। तो इस टाइप से देखिए हमने पूरा जितना भी आमचूर पाउडर है पीस करके दूसरा राउंड है वो भी हमने पीस लिया, उसको अच्छे से हम फैला देंगे इस टाइप से, ताकि मतलब पूरी थाली में फैल जाए। आप चाहो तो इसको पॉलीथीन आती ना, जो पॉलीथीन जिसमें हम लोग पापड़ वगैरह फैलाते हैं, आप उसमें भी फैला सकते हो। पर थाली में ना हमें थोड़ा ज़्यादा आसान लगा उठाने में, रखने में, इसलिए हमने देखिए इस टाइप से फैला लिया। और इसको हम दो दिन के लिए धूप में रखेंगे। आप चाहो तो एक दिन के लिए रख लो, एक दिन में भी अच्छे सूख जाते हैं। देखिए एक दिन के अंदर सूखने के बाद में सिर्फ हमने एक दिन रखा है ना कि सुबह हमने एकदम रख दिया, तो इस सात आठ बजे के करीब हमने रखा है और शाम को हम दिखा रहे हैं आपको पाँच छः बजे के करीब काफ़ी अच्छे सूखे। देखिए कलर भी नहीं चेंज हुआ और इसने अपने आप अपने आप से थाली इसने छोड़ दिया था। घी लगाने का यही रीज़न होता है कि जो बिल्कुल चिपकता नहीं। और इसको हम इस टाइप में देखिए थोड़ा थोड़ा सा तोड़ ले रहे हैं और तोड़ने के बाद हम इसको मिक्सर जार में पहले पीस लेंगे। तो आप इस टाइप से अगर आप आमचूर पाउडर बनाते हो ना तो बिल्कुल भी देखिए टाइम ही नहीं लगता है, बहुत आसानी से मतलब आप बस छील करके इसको पीसिए, पीस के फैला दीजिए। तो इस टाइप देखिए हमने पूरा अच्छे से तोड़ लिया है और उसके बाद हम इसको पीस लेंगे। अब पीस इसको जब हम इस टाइप से पीसते हैं ना तो हमें छन्नी से छानने की भी आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि ये एकदम बारीक सा पाउडर तैयार हो जाता है। देखिए हम आपको अभी पीस करके दिखा रहे हैं, इस टाइप से हम डालें ना तो इसको भी हम दो बार में पीसेंगे, एक बार में हम नहीं पीसें, थोड़ा थोड़ा करके हम दो बार में पीस लेंगे। तो आधा हमने पहले पीस ले पीस लेंगे और जो आधा है आधा हम बाद में पीसेंगे। और देखिए हम पीस करके आपको दिखा रहे हैं। इसमें भी अभी हम इस टाइम क्या करें, थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डालने से क्या होगा, इसको आप साल भर रखोगे इसके अंदर कीड़े नहीं लगते हैं। तो इसमें आप कभी भी कोई भी अगर पाउडर अगर आप तैयार कर रहे हो इस टाइप का तो थोड़ा सा नमक, तो हमने ये सेंधा नमक डाला है क्योंकि व्रत वगैरह में भी हम काम लेते हैं तो इसलिए हमने इसे सेंधा नमक डाला। आप रेगुलर नमक जो खाते हो वाइट वाला वो भी डाल सकते हो, पर हमने सेंधा नमक डाल के देखिए पीस लिया, एकदम बारीक सा हुआ, कहीं कुछ नहीं कि आप इसे छान के रखिए ऐसा कुछ, हमने डायरेक्ट ऐसे ही रखा है। और बहुत ही ज़्यादा देखिए ना इसका कलर चेंज हुआ ना कुछ, एकदम आसान तरीका है ये कि इसको ना बहुत ज़्यादा टाइम है कि अगर आप कली वाला बनाते हो ना तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है सूखने पर, इस टाइप से आप अगर बना के रखते हो तो सूखने में टाइम नहीं लगता। और देखिए बहुत ही ज़्यादा महीन सा बन के तैयार हुआ। इसको किसी भी आप एयर टाइट डिब्बे में भर के रख दीजिए जिसके अंदर मतलब नमी ना जाने पाए, तो ये आमचूर पाउडर आप सालों रख सकते हो, ख़राब नहीं होता। आई होप वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद।